हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज मैं आप लोगों के लिए एक बड़ा इंटरेस्टिंग वीडियो लाई हूँ, जो है walking on eggshell with narcissist. आगे बढ़ने से पहले आ, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और लोगों के साथ। नीचे एक रेड सब्सक्राइब बटन है, उसको क्लिक करना है सब्सक्राइब करने के लिए, उसको सब्सक्राइब करिए प्लीज़। क्योंकि देखिए, सबसे पहली नंबर वन बात है कि narcissist को डील करने के लिए कि आप पहचाने कि narcissist आपके साथ हैं, आप किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप में हैं। जब आपको ये पता चलेगा, अवेयरनेस अवेयरनेस जो है वो नंबर वन की है। अवेयरनेस से ही आपको समझ में आएगा कि आप किसी के आ, किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप में हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप उस चीज़ को पहचानें। और मेरे जो वीडियोस हैं, ये मैंने अपने जो मेरे ज़िंदगी में मैंने narcissist के साथ डील किया है, वो मेरे साथ कहीं ना कहीं बहुत साल से और बहुत समय रही हैं। और जब मुझे अवेयरनेस हुई तो मुझे लगा कि मैं काफ़ी हद तक उनको समझ पाई और मैं उनको डील कर पाई। सो अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। एक बात मैं आप लोगों को और कहना चाहूँगी, कुछ जो narcissist के ऊपर वीडियोस हैं, काफ़ी सारे लोग बहुत नेगेटिव वीडियोस बना देते हैं और उनको बहुत ज़्यादा नेगेटिव लाइट में दिखाते हैं। उसको, उससे हमारी ताकत और कम हो जाती है, क्योंकि हम उनको ऑलरेडी बहुत ताकतवर समझ लेते हैं। तो सामने वाले को अगर आप बहुत ताकतवर समझेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी ताकत कम हो जाती है। तो मेरे वीडियोस थोड़ा सा अलग तरीके के हैं। मेरी वीडियोस में मैं आपको एज अ कहानी आपको वो समझाऊंगी कि क्या एग्जैक्टली हो रहा है उसमें, जब वो घटना होती है तो उसमें एग्जैक्टली है क्या। और जब उसको एक कहानी की तरह, सबसे पहली बात तो ये जो टॉपिक है ये थोड़ा सा हल्का लगता है और उतना और थोड़ा सा आपको सुनेंगे तो ठीक है, आप एज अ उसको कहानी सुनते हैं। और सबसे बड़ी बात कि जब आप उसको चित्र में देखते हैं और एज अ थर्ड आप उसको किसी और के थ्रू देखते हैं, उसको एज अ कहानी के तौर पे, तो आप उसको दूर से जब देखते हैं तो आपको और क्लियरिटी आती है, आपको और समझ में आता है। क्योंकि कई बार जब हम उसी सिचुएशन में होते हैं तो उसको समझना मुश्किल होता है और उसको हमें क्लियर समझ नहीं आता कि क्या हो रहा है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लोगों के साथ जो भी आपको लगता है टॉक्सिक रिलेशनशिप में है। क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको समझ में आ गया, आप जागरूक हो गए, आपको पता चल गया कि हाँ भाई टॉक्सिक रिलेशनशिप क्या होता है और क्या हो रहा है मेरे साथ, तो एटलीस्ट आप उसको डील करना सीख जाएंगे, आप उनको हैंडल करना सीख जाएंगे रिलेशनशिप्स को। और हाँ, ये बहुत ज़रूरी है कि उसके लिए अवेयरनेस हो, जागरूक हो, आपको पता हो कि हो क्या रहा है। तो ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं और जो और हमारा टॉपिक है वो है walking on eggshells with narcissist. तो narcissist के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियोस बनाए हैं। narcissist क्या होते हैं, उनको चेकलिस्ट होती है, उनका, उनको चेक करने के लिए कुछ क्राइटेरिया होता है कि narcissist वो हैं कि नहीं है। वो आपको डीएसएम बुक होती है, उसके टेन कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, उनमें से अगर फाइव मैच करते हैं तो वो narcissist होता है। उसके लिए ऑलरेडी वीडियो है मेरे चैनल पे, तो आप उस पर जा सकते हैं और उससे भी आप उससे आप देख सकते हैं। अदरवाइज़ आप किसी एक्सपर्ट साइकोलॉजिस्ट की हेल्प भी ले सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं हम, तो walking on eggshell with narcissist मतलब क्या? narcissist क्या करता है, इतने वो, मुझे तो कभी-कभी लगता है कि बेकार ही हम उनसे लड़ रहे हैं, उनके अंदर तो जैसे जान नाम की चीज़ ही नहीं है, हर चीज़ उनको चुभ जाती है। जैसे गुब्बारा होता है उस पर आपने कहीं से भी पिन लगाया ना छोटा सा भी, तो कब वो फूट जाएगा, भड़ाम की आवाज़ होगी और वो फूट जाएगा, ऐसा पता नहीं चलता। जनरली हम गुब्बारे को पिन नहीं लगाते, वही हालत narcissist की होती है। आप खुद देखिए, narcissist के साथ जब आप रहते हैं तो आप उनको कुछ नहीं बोल सकते। आपने ज़रा सा भी उनके बारे में बहुत अच्छी बात भी बोली, पर उसमें कहीं पे उनका टॉपिक आ रहा है तो वो अपने को बचाने के लिए आपके, आपको पूरा नीचे कर देंगे, आपके बारे में गलत बातें आपके मुंह पे बोल देंगे ताकि आपकी हिम्मत ही ना हो कि आप आगे कुछ बोल पाए। सो एक्शंस माने आपको ऐसे रहना पड़ता है उनके साथ जैसे कि आप किसी अंडा है उसके जो शेल होते हैं वो कितने नाजुक होते हैं, वो ज़मीन पे बिछा दिए जाए और आपसे बोला जाए कि बिना तोड़े उनको आपने आगे बढ़ना है। वो एक तरीके से वॉकिंग ऑन एक्शंस माने आप उनके ऊपर चल रहे हैं, आप अंडे के जो टुकड़े हैं उनके ऊपर चल रहे हो, आपने उनको तोड़ना भी नहीं है, उस तरीके से आपको चलना पड़ता है जब narcissist के साथ आप रहते हैं। हर चीज़ सोच के बाद में तो आप बोलना ही छोड़ देते हैं, आप ग्रे रॉक मेथड अपनाने लग जाते हैं, ये सब करना पड़ता है क्योंकि आप उनसे बात ही नहीं कर सकते, कोई कम्युनिकेशन, या तो आप उनकी तारीफ़ करते रहिए और तब तो फिर भी एक बार को वो चुप रहेंगे, पर आपने कोई बात कह दी, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली बात, अगर आपका कोई रिलेशनशिप है तो भाई जिम्मेदारी दोनों की बनती है, ऐसा कुछ बोल दिया या उन्होंने कुछ कभी आपको हर्ट किया है, आपने उस बारे में बोल दिया, तो फिर आप निश्चित समझिए गुब्बारे की तरह फूट जाएंगे। तो आप सोचिए आप इतने कमज़ोर आदमी के साथ लड़के करेंगे क्या। अब कई बार हाँ ऐसा लगता है कि इतने कमज़ोर आदमी के साथ कैसे रिलेशनशिप निभाया जाए, इसके ऐसे आदमी के साथ करें क्या, छुप रहे हैं और क्या करें, कम्युनिकेशन तक नहीं कर सकते, पर नहीं है संभव कम्युनिकेशन एक्चुअली इनके साथ। ये आप ये समझिए अंदर, अंदर से बिल्कुल तबाह लोग हैं ये लोग, इनके अंदर कुछ है ही नहीं।
बिल्कुल खाली हैं ये, इनके अंदर कुछ भी नहीं है। हमें ऊपर से बस एक दिख रहा है एक इंसान है वहाँ पे, और अंदर से इतने कमज़ोर कि आप ज़रा सा भी पिन लगा रहे हैं और वो फट जा रहे हैं। और हम एज अ हम लोग जो एम्पैथ होते हैं, हमारी सहन शक्ति बहुत होती है, पेशेंस लेवल बहुत हाई होता है, तो हम लोग उनको झेलते जाते हैं, झेलते जाते हैं और हमको बाद बाद में गुस्सा आने लग जाता है। और कई बार वो नेगेटिव बातें सुन लेते हैं हम उल्टा कि narcissist बहुत ख़तरनाक होता है और ये और वो, और बहुत सारा उससे और नेगेटिविटी बढ़ जाती है और हमें ऐसा लगता है अरे हम कितनी ख़राब जगह पे हैं, क्या करें इनके साथ। सबसे पहले तो उनको ताकत देना छोड़िए, उनके साथ उनके साथ उनको ताकतवर मानेंगे तो आप लड़ेंगे कैसे, आप कैसे उस सिचुएशन से डील करेंगे। आप ताकतवर हैं, आप एम्पैथ हैं, आप ताकतवर हैं, सब आपके पास है, सिर्फ उसको ढंग से चैनलाइज करके उस पर बुद्धि लगा के थोड़ा सा सिचुएशन को समझे। मुझे बहुत लोग कहते हैं कि अरे आपने शायद लाइफ में डील ही नहीं करा है किसी narcissist को, तभी आप इतने आराम से बातें बोलते हैं। नहीं, बहुत साल, कई कई साल ज़िंदगी का आधे से ज़्यादा हिस्सा मैं काट चुकी हूँ, पूरा मैंने narcissist के साथ खो जिया है, आँख खोलने से लेके अभी तक, और अभी भी वो मेरे साथ रहते हैं। तो मैं ये नहीं कहती कि आ, मैंने डील नहीं किया है, बट हाँ डील करने के बाद और बहुत सारा वीडियोस देखने के बाद और बहुत एक बार बीच में नेगेटिव होने के बाद और ये देखने सोचने के बाद कि अरे वो बहुत ताकतवर है, कहीं ना कहीं मुझे लगा इससे मेरा ही नुकसान हो रहा है। अगर मैं उन्हें ताकतवर मान जा रही हूँ तो मैंने तो वैसे ही हार मान लेनी है, क्योंकि मैं तो उन्हें पहले ही ताकतवर मान चुकी हूँ। चलिए, तो अभी हमारी कहानी शुरू होती है जैसे कि हम हमेशा करते हैं। सॉरी आज थोड़ा लेट कहानी शुरू करी, बातें करते करते इतना बातों में आ जाती हूँ कि मैं अपनी कहानी को पात्र ही भूल गई। तो ये हमारे हैं narcissist, और जैसे कि हम बोलते हैं हमारे narcissist जो हैं, ये हैं narcissist. और हाँ सॉरी, इनका ताज लगाना तो मैं भूल गई, ये तो खुद ही ताज पहन के अपने को राजा समझते हैं। अब इनके साथ जो है एक एम्पैथ हैं, खुश हैं अपनी ज़िंदगी में जैसे थे बिना narcissist के। अब ये इनके साथ रहते हैं, इनका रिलेशनशिप है इनके साथ, ये इनके हस्बैंड हो सकते हैं, वाइफ हो सकते हैं, बच्चे हो सकते हैं, पेरेंट हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, कोई रिलेशनशिप भी हो सकता है। अब अगर इन्होंने इनको कुछ, अब ये हैं एगशेल, चलना है इनके चारों तरफ, अब एगशेल टाइप के हो गए हैं, ऐसा लग रहा है कि इनको इसके ऊपर से निकल के चलना है। अब अगर इन्होंने कुछ भी बात कह दी, ऐसी कोई भी बात कह दी जो ये एगशेल्स हैं, ये एक सोच रहे हैं, सच में एगशेल्स नहीं डालते हैं, बट एगशेल्स के ऊपर चलना है इनको हर समय, इनके चारों तरफ पैर कैसे आगे बढ़ाएंगे, ये एक बहुत बड़ी आ, मुश्किल हो गई है। क्योंकि अगर ज़रा भी ये कुछ कहते हैं, कोई भी मुंह से शब्द निकलता है इनके कुछ भी, जिसमें अगर बात है narcissist के ऊपर और बोला जाए, वो समझाना चाहते हैं एक्चुअली narcissist को कि भाई रिलेशनशिप दो तरफा है, तुम्हें भी कुछ काम करना पड़ेगा, तुमने मुझे एक दिन ऐसा कहा था, तुम शेयर नहीं करते रिस्पॉन्सिबिलिटी, फिर इनके फटने के चांसेस निश्चित हैं। तो आपको बहुत धीरे धीरे इस तरीके से चलना पड़ता है, जैसे कि एक्शन पे चलते हैं। तो बहुत टफ टास्क है, काफ़ी मुश्किल है, पर भाई ऐसे कमज़ोर आदमी को कैसे आप डील करोगे, ये आपको सोचना है। ये इतनी ज़ोर से फटते हैं जैसे गुब्बारा फटता है, फटते तो वैसे ही हैं और ख़त्म, उसके बाद ये ख़त्म, उसके बाद ये फट करके क्या करेंगे कुछ समझ नहीं आता, किसी काम के नहीं रहते, काम के तो वैसे भी नहीं होते, फट के भी काम के नहीं होते, तो उनके साथ तो क्या छेड़ाखानी करी जाए, क्या बोला जाए, समझ नहीं आता, क्या बोले इनको, वो ही एक मुश्किल टास्क हो जाता है। सो अब ये मिस्टर एम्पैथ, ये हमारे एम्पैथ हैं। अब एम्पैथ परेशान हो चुके हैं कि क्या बोलें। एम्पैथ ने अगर ऐसा बोल दिया, अरे आ, मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें थोड़ी सी जिम्मेदारी शेयर करनी चाहिए और तुम जिम्मेदारी को शेयर करते नहीं हो, तो फिर देखिए narcissist क्या बोलेंगे। किसने बोला मैं जिम्मेदारी शेयर नहीं करता? कौन है वो जो ऐसा बोल रहा है? मेरी तो हर कोई तारीफ करता है, सब बोलते हैं कि मैं बहुत अच्छा हूँ काम करने में। या फिर हो सकता है साइलेंट ट्रीटमेंट दे दें आपको, मुंह बंद, आप बोलते रहिए एक तरफ से। कोवर्ट narcissist होंगे तो वो चुप हो जाएंगे, ओवर्ट होंगे तो वो आप पे चिल्लाएंगे। सो काफ़ी मुश्किल है डील करना, बट डील तो करना पड़ेगा। सबसे पहली बात है अवेयरनेस में रहिए। सबसे पहले तो आपने अपने को ताकतवान मान मान लिया और उसको कमज़ोर मान लिया, तो आधी तो आपने एक्चुअली कम से कम आप मेंटली तो आपको लग रहा है ना, छोड़ो जी कौन इस क्या कहते हैं कमज़ोर आदमी से लड़ाई करे, जिसको ये सुनने की तक हिम्मत नहीं है कि कुछ बोल रहा हूँ तो वो सुन तक नहीं सकता, उसे क्या लड़े। तो एटलीस्ट आप अपना तो खुश रहेंगे ना, आप अपना तो कम से कम चैन में रहेंगे। उसको जब आपको बिल्कुल ही आफत आ जाए तब देखें उस तरफ क्या कर सकते हैं। अपना आप ज़िंदगी आराम से काटिए साइड में। ऐसे कमज़ोर आदमी से लड़के आप करेंगे क्या? एक साल का जो बच्चा होता है उससे क्या कभी आप उम्मीद करते हैं? वही उम्मीद आपको narcissist के साथ करनी है। गुस्सा भी नहीं आता हमें तो एक साल के बच्चे के ऊपर। तो ये एक बड़ा आदमी है जिसकी जो आ, सोल है वो छोटे बच्चे की है। बस मैं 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 मैं, इसके अलावा कुछ नहीं, कुछ नहीं समझ में आता इनको। ये शायद कहीं कहीं अपने उसी फेज़ में अटक रखे हैं, साल दो साल के बच्चे के फेज़ में, वो आगे बढ़े ही नहीं, चाहे वो पचास साल हो जाएं चाहे साठ साल हो जाएं, वो बढ़ ही नहीं पाते। सो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। सो, अगले वीडियो को मैं जल्दी ही लेकर के आऊँगी। ओके, अगले वीडियो तक के लिए बाय।